सो फाइनली दोस्तों आप लोग देखोगे steel authority of India limited यानी कि सेल ने अपने क्वार्टर फोर के नंबर डिस्क्लोज कर दिए हैं। कैसे रहे हैं क्वार्टर फोर के नंबर और साथ में क्या कुछ अनाउंस हुआ, तो चलिए जानते हैं डिटेल में। सबसे पहले आप लोग देखोगे जो अनाउंसमेंट हुई है वो अभी एक रुपये पर इक्विटी शेयर से फाइनल डिविडेंड, जी हाँ, यानी कि दस परसेंट कंपनी आपको देने जा रही है फाइनल डिविडेंड। तो चलिए भाई ये तो हो गया डिविडेंड की अपडेट। अब हम देख लेते हैं इसके रिजल्ट्स कैसे हैं और कल के दिन आप लोग देखोगे इसका इफेक्ट हमें स्टॉक के ऊपर आखिरकार कैसा देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भाई हम डिस्कस करेंगे इसके कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट को लेकर। All figure in rupees crore में दे रखा है भाई। यहाँ पर आपको जो है अभी क्वार्टर एंडेड रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे आपको ट्वेल्व मंथ एंडेड के। अगर बात की जाए टोटल इनकम की, जो हमें अदर इनकम वगैरह इंक्लूड होकर देखने को मिले वो अट्ठाईस हज़ार दो सौ इकहत्तर करोड़ की इस क्वार्टर में, जबकि प्रीवियस ईयर के मार्च क्वार्टर में आप लोग देखोगे उनतीस हज़ार चार सौ सोलह करोड़ की इनकम थी, यानी कि उनतीस हज़ार चार सौ सोलह करोड़ से इनकम कम हुई है। और वही प्रीवियस क्वार्टर की अगर बात करें तो तेईस हज़ार चार सौ बानवे करोड़ इनकम थी, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर इसके इनकम में जंप है। और ये आप लोगों देखो रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस भी आपको सेम देखने को मिल रहा है, वही थोड़ा बहुत आप लोगों देखोगे भी जो अदर इनकम वो अब की बार प्रीवियस के मुकाबले थोड़ी ज़्यादा हुई है। उसके बाद देखोगे ट्वेल्व मंथ हंड्रेड में एक लाख छः हज़ार तीन सौ अठानवे करोड़ का रहा है, जबकि अब की बार आप लोग देखोगे एक लाख छः हज़ार चार सौ छियालीस करोड़ की इनकम, तो इनकम में हमें इजाफा देखने को मिला भी। वहीं अगर बात की जाए इसके एक्सपेंस को लेकर, यानी जो खर्चे हुए हैं, तो अब की बार खर्चे कैसे हैं, छब्बीस हज़ार चार सौ तिहत्तर करोड़, जबकि प्रीवियस में तेईस हज़ार एक सौ चालीस करोड़ थे, वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में अट्ठाईस हज़ार अट्ठासी करोड़ के। तो ईयर टू ईयर एक्सपेंस कम है, लेकिन क्वार्टर टू क्वार्टर एक्सपेंस में भी जंप है। बट अब के बार जो रिवेन्यू एक्सपेंस है फिर ज़्यादा है, मतलब कंपनी ने फिर से प्रॉफिट बनाया है, लेकिन कितना प्रॉफिट बनाया चलिए देखते हैं अभी। Net profit for the period अगर बात करें तो अब की बार जो कंपनी ने प्रॉफिट डिस्क्लोज किए हैं वो यहाँ पर देख सकते हो अभी लगभग एक हज़ार एक सौ छब्बीस करोड़ के, जो प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से कंपेयर करके देखें तो एक हज़ार एक सौ उनसठ करोड़ के वहाँ पर इसके प्रॉफिट्स थे। तो वहाँ से आप लोग देखोगे प्रॉफिट्स में डिक्लाइन है, but Q on Q basis पर आप लोग देखोगे प्रॉफिट्स में अच्छा खासा जंप हमें देखने को मिला है, जो कि 422 करोड़ से 1126 करोड़ पर हुआ है। आप लोग यहाँ पर एक चीज़ नोट करोगे कि भी ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तो थोड़े रिजल्ट्स खराब आते हुए नजर आए हैं, ठीक है, रिवेन्यू के मामले में हो चाहे वो प्रॉफिट्स के मामले में हो, but Q on Q basis पर आप लोग देखोगे प्रॉफिट्स में भी अच्छा जंप देखने को मिला है, रिवेन्यू में भी अच्छा जंप देखने को मिला है। अब आप लोग twelve month ended, twelve month ended में भी आप लोग देखोगे प्रीवियस बारह महीने की अगर बात की जाए दो हज़ार एक सौ छिहत्तर करोड़ का प्रॉफिट बनाया था, जबकि इस बारह महीने में लगभग तीन हज़ार छियासठ करोड़ का प्रॉफिट कंपनी ने जनरेट करके दिया है। उसके बाद देखोगे भी इसके जो अर्निंग पर शेयर है ईपीएस दो रुपये तिहत्तर पैसे, प्रीवियस में एक रुपये दो और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में दो रुपये इक्यासी पैसे। तो ये इसके हमें जो ना अभी अर्निंग पर शेयर वगैरह देखने को मिल रहे हैं। तो अब यहाँ से आप लोग देखोगे भी जो रिवेन्यू वगैरह एक्सपेक्ट किया जा रहा था इस कंपनी से, ठीक है, ईपीएस वगैरह एक्सपेक्ट किया जा रहा था वो कैसा है। अगर बात की जाए ईपीएस की तो दो रुपये तिहत्तर पैसे आया है, जबकि एक्सपेक्ट किया जा रहा था चौबीस पैसे। तो जो चौबीस पैसे एक्सपेक्ट किया जा रहा है तो उससे आप लोग देखोगे यहाँ पर बीट किया है। वहीं आप लोग देखो रिवेन्यू की अगर बात की जाए तो लगभग आप लोग देखोगे सत्ताईस हज़ार करोड़ के आसपास का रिवेन्यू एक्सपेक्ट किया जा रहा था। जी हाँ, सत्ताईस हज़ार करोड़, सत्ताईस हज़ार छः सौ अस्सी करोड़ का आया कितना भाई? आया है लगभग सत्ताईस हज़ार नौ सौ अट्ठावन करोड़। रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन आप लोग देखोगे सत्ताईस हज़ार नौ सौ अट्ठावन करोड़, यानी कि ईपीएस और इसका जो रिवेन्यू है उसके मामले में कंपनी ने बीट किया है और उसी का इफेक्ट हमें बिल्कुल पॉजिटिव स्टॉक के ऊपर कल के दिन देखने को मिलना चाहिए। और बाकी आप लोग कमेंट में जरूर बताना भी जो ये ईयर ऑन ईयर बेसिस पर थोड़े रिजल्ट खराब आए हैं, क्या इसका इफेक्ट स्टॉक के ऊपर आ सकता है, उसका जरूर कमेंट करना। इसके अलावा आप लोग देखोगे यहाँ पर जो रिवेन्यू सेगमेंट्स वगैरह देखने को मिल रहा है वो यहाँ पर आप लोग वीडियो को पॉज करके देख लेना भाई, ठीक है। इसके बाद देखोगे भाई यहाँ पर एसेट्स वगैरह जो अभी कंपनी की कैसी रही है, तो एसेट्स के अंदर तो देखो भाई प्रीवियस के मुकाबले इंक्रीजिंग देखने को मिली है। अगर बात की जाए कंपनी के ऊपर डेट की, long term short term, long term में आप लोग देखोगे छः हज़ार एक सौ बारह करोड़ से इंक्रीज होकर नौ हज़ार पाँच सौ अड़सठ करोड़ हुआ। तो वहीं शॉर्ट टर्म में अगर बात करें तो शॉर्ट टर्म में हमें जो है अभी ये लगभग उन्नीस हज़ार पाँच सौ उनचास करोड़ से इंक्रीज होकर इक्कीस हज़ार बत्तीस करोड़ पर पहुँचते हुए नजर आए हैं। यानी कंपनी के ऊपर डेट बढ़ा है लेकिन और बाकी रिजल्ट्स ठीक आए हैं भाई। इसके अलावा और कुछ पूछना है कमेंट में पूछ सकते हो। कैश फ्लो स्टेटमेंट्स यहाँ पर आप लोग देख लेना वीडियो को पॉज करके, और ये जो नोट्स हैं ना भाई इन्हें भी आप लोग आई थिंक डिटेल में पढ़ सकते हो वीडियो को पॉज करके। Thank you for watching the video.